नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आपके पैर की उंगली क्या कहती है? वैसे तो सामुद्रिक शास्त्र में शरीर के हर एक अंग के बनावट के बारे में विस्तार से कहा गया है और सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार पैर के अंगूठे और उंगलियों को देखकर ये पता चल सकता है कि आपके जीवन में पैसा है या नहीं, स्त्री सुख है या नहीं, जीवन में खुशियाँ है या नहीं। तो आज हम बात करेंगे अंगूठे और उंगलियों की लंबाई से ये भी बात तय हो जाती है कि आपका भाग्य कहाँ तक साथ देगा और कैसे होगा भाग्योदय, जीवन में सुख मिलेगा या नहीं। तो सामुद्रिक शास्त्र में पैर का अंगूठा अपने पास वाली उंगली के बराबर होनी चाहिए, ऐसा कहता है, ऐसा लिखा हुआ है, वर्णन आता है। इसके अलावे पैर की जो सबसे छोटी उंगली है वो अगर बड़ा हो तो ये सर्वश्रेष्ठ होता है। लेकिन चलिए जानते हैं विस्तार से। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पैर का अंगूठा और उसके पास वाली उंगली के बारे में। अगर दोनों आपस में मिलते हों तो ऐसे लोगों को किस्मत का साथ कम मिलता है। ऐसे लोगों का अंगूठा छोटा और पास वाली उंगली बड़ी हो तो पहले लड़के या लड़की का सुख कम मिलता है। ऐसे लोगों का बहुत सारा पैसा संतान के ऊपर भी खर्च हो जाता है। यानी आपका अंगूठा और पास वाली उंगली अगर दूर है तो बहुत अच्छी बात है। पैर का अंगूठा और उसके पास वाली उंगली बराबर अगर हो तो ऐसे व्यक्ति सुख, समृद्धि और पैसे वाला होता है। ऐसे लोगों को स्त्री सुख भी मिलता है और ऐसे लोग संतान और परिवार की ओर से भी सुख पाते हैं। तो पैर का जो अंगूठा है अगर वो बड़ा हो और पास वाली उंगली अगर छोटी हो तब क्या होगा? तब ऐसा समझ लें कि ऐसे लोग दूसरों का गुलाम बन के रह जाते हैं ताउम्र। ऐसे लोग दूसरों की बातों को मानने वाले होते हैं, यानी इनका स्वभाव में ही अपना डिसीजन नहीं लेने की क्षमता होती है, तो इनसे आपको बाहर आना होगा। अब अगर अंगूठे के पास वाली उंगली अगर पैर के बीच वाली उंगली से छोटी हो, यानी तीसरी उंगली बड़ी है आपके दूसरी उंगली से, तो ऐसे लोगों की पत्नी गरीब परिवार से आती है, यानी आप जैसे परिवार से हैं वैसे परिवार से वो नहीं होती और ऐसे लोगों को जीवन साथी का सुख भी कम मिलता है।
अब हम अगर बात करें आपके अंगूठे के पास वाली उंगली की, अगर वो लंबी है तब तब आपके जीवन में जो आपकी पत्नी है वो पैसा कमाने वाली होगी, धन बचाने वाली होगी, आपको पत्नी का सुख खूब मिलेगा और ताउम्र आपका साथ आपकी जीवन साथी नहीं छोड़ेंगे। पैर की जो सबसे छोटी उंगली है, अगर पैर की बीच वाली उंगली से बहुत छोटी हो, सबसे जो लास्ट वाली उंगली है अगर वो बहुत छोटी है, तो ऐसे लोगों का वैवाहिक जीवन में थोड़ा सुख कम होता है। और अगर उसके नाखून टेढ़े मेढ़े हों सबसे छोटी उंगली के, तो फिर जीवन में झगड़े लड़ाई ज़्यादा होते हैं, प्रेम कम होता है। अब हम अगर जानें कि पैर की छोटी उंगली अपने पास वाली उंगली से बड़ी हो तो, यानी पाँच नंबर जो उंगली है चार नंबर से लंबी है, तो ऐसे लोग भाग्यशाली होते हैं। ऐसे लोगों को जीवन में कई मामलों में भाग्य का साथ मिलता है। पैर की जो आखिरी दोनों उंगलियां हैं अगर दोनों बराबर हो, यानी तीन नंबर और चार नंबर, तो फिर ऐसे लोगों को संतान का सुख खूब मिलता है, लेकिन ऐसे लोगों की उम्र थोड़ी कम होती है। अब हम अगर बात करें पैर का अंगूठा और बाकी सारी उंगलियां अगर बराबर हो तो, तो ऐसा इंसान जीवन में सामान्य नहीं होता, बल्कि बड़े ही फेमस होते हैं, बड़े इंसान होते हैं। जीवन में अपने दम पर पद, प्रतिष्ठा, मान सम्मान सब कुछ प्राप्त करते हैं। चाहे वो गरीब के घर में भी पैदा हो लें, फिर भी वो खूब सफलता पाते हैं। तो आज हमने बात की आपके तमाम उंगलियों के बारे में। अब हम आते हैं मुद्दे पर। देखिए, दुनिया में कई सारे लोग ऐसे हैं जिनके पैर की उंगलियां सामान्य है, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिनकी उंगलियां छोटी बड़ी होती है। अब जिनके पैर की दूसरी उंगली बड़ी हो, उनका स्वभाव कैसा होता है? सामुद्रिक शास्त्र कहता है कि अगर पैर की दूसरी उंगली अंगूठे से बड़ी हो तो ऐसे लोग दिखने में कैसे भी हों, पर काफ़ी खूबसूरत दिखते हैं। ऐसे लोगों में एक अलग तरह का अट्रैक्शन होता है जिससे वो सभी को अपनी तरफ खींच लेते हैं। आकर्षित करने की क्षमता होती है। अपने कुनबे में जो इनके आसपास के लोग हैं, जो इनके करीबी हैं, सबसे आगे रहते हैं हमेशा, यानी धन के मामलों में भी और पद प्रतिष्ठा के मामलों में भी। अगर किसी महिला की दूसरी उंगली बड़ी हो तो वह महिला अपने पति से बहुत प्यार करती है और उसे अपना सर्वस्व दे देती है। इसी के साथ वह कभी भी अपने प्यार का इजहार नहीं करती, सामने वाले को करना होगा। लेकिन एक बात याद रखिए, ऐसी महिलाएं कभी धोखा नहीं देती पति को और प्रेम करने वाली होती हैं।
लेकिन अगर आपकी बड़ी सेकेंड उंगली लंबी हो तो ये भी होता है कि आप लव मैरिज करने की संभावना भी ज़्यादा होती है। कहते हैं जिन लोगों की पैर की दूसरी उंगली बड़ी होती है उनका स्वभाव में थोड़ा गुस्सापन भी होता है और बीच-बीच में अपना गुस्सा भी निकालते हैं। अब वैसे तो शांत दिल के होते हैं, लेकिन अगर जो चीज़ गलत है तो उस पर रिएक्ट करेंगे। और अगर कहा जाता है कि पैर की दूसरी उंगली बड़ी होती है तो उन लोगों के जीवन में जो जीवन का पहला वाला हिस्सा है, यानी बचपन से जवानी तक आपके ज़्यादा परेशानी आती है, लेकिन समय के साथ जीवन में कामयाबी भी मिलती है और आप खूब तरक्की करते हैं, आपका बुढ़ापा अमूमन अच्छा होता है, यानी आपका जो बुढ़ापा वाला पार्ट है वो बेहतर हो जाता है। ये तो थी ऐसी बातें जो आप जानने के ख्वाहिश अभी तक आपने जानना चाहा और हमने आपको बताया, आपकी ख्वाहिशें पूरी की। लेकिन एक और सबसे बड़ी बात, जिन लोगों के पैर की सबसे छोटी उंगली पास वाली उंगली से भी बड़ी हो, ऐसे लोग बड़े भाग्यशाली होते हैं। और अगर ज़रूरत से ज़्यादा छोटी हो तो फिर वैवाहिक जीवन में कष्ट होता है। अगर आपका पैर का अंगूठा और पास की दो उंगलियां एक समान हो, बाकी उंगलियां उससे छोटी हो, तो आप मेहनती, विनम्र स्वभाव के होते हैं और एक बहुत ही खूबसूरत जीवन साथी साबित होते हैं। देखिए, अंगूठा जितना लंबा होगा व्यक्ति उतना ही अपने आप पर कंट्रोल करने वाला होता है। अंगूठा जितना छोटा होगा व्यक्ति उतना ही चंचल होता है, स्वभाव से जिद्दी होता है, हालात से तंग होता है। धन दौलत दूसरों के काम आती है ऐसे लोगों की। अंगूठे के नाखून वाला जो पीठ होता है, अगर पौर की तरफ झुका हो तो फिर कष्ट हो, होता है। तो आज हमने बात की कि आपके पैर के अंगूठा कैसा है और आपका व्यक्तित्व कैसा होगा, आपका भविष्य कैसा होगा। तमाम उंगलियों के बारे में भी हमने जाना। और आपके जीवन में जिनका भी पैर की दूसरी उंगली बड़ी होती है, ये मान के चलिए कि सब कुछ अपने दम पे आप पा ही लेते हैं, कोशिश करना होगा। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, हम फिर मिलेंगे।
जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब जरूर करें, अपनों से शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।